तो दोस्तों अभी कुछ दिनों से मेरे को एक कमेंट बहुत ज़्यादा आ रहा है कि मेरा मेल बेटा फ़िश जो है वो अंडों को खा रहा है, मेरा मेल बेटा फ़िश अपने फ्राई को खा रहा है या फिर फीमेल बेटा फ़िश को मार रहा है, इतना फीमेल को मारा कि फीमेल मर गया या फिर फीमेल को पूरा डैमेज कर दिया। तो ये सब दोस्तों क्यों होता है, क्यों मेल बेटा फ़िश में दिक्कत आता है, आज की इस वीडियो में पूरा डिस्कस करूंगा, ठीक है। तो इस वीडियो में मेल के बारे में मैं पूरा बताऊंगा कि दुकान में आप अगर आप जाते हो, दुकान से मछली खरीदने जाते हो तो कैसा मेल आपको ख़रीदना है ताकि आप पूरा श्योर हो जाओ कि वो मेल जो है वो कॉन्फर्म अंडा को हैच करेगा, अंडों से बच्चा निकले तक वो मेल जो है वो डाटा रहेगा, बच्चों के साथ रहेगा और आपका जो फ्राई है वो अच्छे से वो बड़ा करेगा। तो किस तरह से आप एक मेल को दुकान से अच्छे से देख के ख़रीद सकते हो वो पूरा इस वीडियो में बताऊंगा और आपको किस किस चीज़ों को अवॉइड करना है मछली के टैंक में करने से और क्या क्या करना है मछली के टैंक में ताकि वो मेल और भी अच्छे से अपने बच्चों को बड़ा कर सके, वो सब कुछ आज की इस वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को सीधा शुरू कर देते हैं और हर वीडियो की तरह इस वीडियो में भी हंड्रेड लाइक का टारगेट है, तो हंड्रेड लाइक ज़रूर से कंप्लीट करवा देना, ठीक है। तो चलिए दोस्तों सीधा वीडियो को शुरू कर देते हैं। तो दोस्तों एकदम शुरू से शुरू करते हैं, ठीक है। आपको बेटा फिश ब्रीडिंग के लिए सबसे पहले बेटा फिश चाहिए। तो दो बेटा फिश आप कहाँ से ख़रीदोगे वो पहले मैं बताता हूँ, ठीक है। आप एक दुकान में जाओगे, नॉर्मल कोई बंदा होगा तो वो दुकान में जाएगा बेटा फिश खरीदने के लिए और वो क्या करेगा पता है, मैं पहले बता देता हूँ कि नॉर्मल एक पर्सन अगर बेटा फिश खरीदने जाता है तो वो क्या करेगा, दुकान में जाएगा, देखेगा कि कौन सा वाला मछली सबसे बड़ा है, सबसे बड़ा बड़ा फिन है, वो वही खरीद कर लेके आ जाएगा। तो यही चीज़ दोस्तों आप लोग गलत करते हो। बड़ा साइज़ के मछली के पीछे कभी भी मत भागो, ठीक है। बड़ा साइज़ का मछली बेकार होता है, वो मछली जो है वो बूढ़ा हो चुका है, उसका एज हो चुका है, तो उसमें दोस्तों अभी ब्रीडिंग के लिए एनर्जी नहीं है और उसी मछली को आप ख़रीद के लाते हो और ब्रीडिंग पे बैठाते हो, उसी वक्त क्या है दोस्तों बेटा फिश मेल में उतना ज़्यादा मतलब एनर्जी रहता नहीं है, वो स्ट्रेस में आ जाता है, आके अंडों को खा जाता है। तो आपको बड़ा मछली ख़रीदने से अवॉइड करना है, ठीक है। को कितना भी बड़ा हो वो मछली, कितना भी खूबसूरत हो, आप बड़ा मछली कभी भी मत खरीदो। तो आप यहाँ पे बहुत सारे लोग बोलेगा कि भाई एकदम छोटा मछली खरीद ले क्या है, एक दो इंच वाला। देखिए ऐसा भी नहीं बोल रहा हूँ मैं, हमेशा हर वीडियो में मैं बोलता हूँ कि बेटा फिश खरीदते टाइम आपको छः से आठ महीने का उम्र का बेटा फिश खरीदना है। अब दुकान में जाओगे भाई, ये मछली का अगर उम्र मतलब दुकानदार से पूछोगे कि कितना उम्र है, दुकानदार कुछ भी बता नहीं पाएगा, वो गलत बोल देगा, ठीक है। तो मैं पहली बात ये बोलूँगा, अगर आपको ब्रीडिंग के लिए बेटा फिश चाहिए आप एक फार्म से ख़रीदो, ठीक है।
आपके नज़दीक में कोई फार्म है, थोड़ा सा दूरी पे है, दूर पे है तो दूर पे है, आप लोग वहाँ पे जाओ, जाके वहाँ से मछली खरीदो। क्योंकि दुकान में दोस्तों ज़्यादातर दुकान में, ठीक है, हर एक दुकान की बात नहीं कर रहा हूँ, ज़्यादातर दुकान में आपको फीमेल देगा नहीं, देगा भी तो वो फीमेल यूज़ किया हुआ फीमेल होगा जो अंडा अच्छे से देगा नहीं, और मेल भी देगा तो वो मेल बेकार होगा, ठीक है। तो मैं दुकान से ख़रीदने में कभी कभी भी रिकमेंड नहीं करूँगा। हाँ हाँ कोई कोई दुकानदार होता है जो अच्छा मेल फीमेल ला के देता है, मगर ज़्यादातर दुकानदार क्या है दोस्तों, आपको बेकार मछली देगा। इसलिए मैं बोल रहा हूँ हमेशा एक फार्म से मछली खरीदो, क्योंकि फार्मर के पास हमेशा अच्छा चीज़ होता है, ठीक है, चाहे वो सब्ज़ी हो या फिर मछली, फार्मर के पास हमेशा अच्छा चीज़ होता है। बाकी दोस्तों आपको क्या क्या चीज़ देखना है एक मेल और फीमेल खरीदते टाइम, ठीक है। पहले मैं मेल की बात कर लेता हूँ। मेल को क्या क्या चीज़ देख के आपको ख़रीदना है। आप जब भी एक मेल को ख़रीद रहे हो, आपको सबसे पहले पता करना है कि उसका उम्र कितना है। तो उम्र की चीज़ मतलब उम्र कितना है आपको कैसे पता चलेगा, उसका साइज़ देख के मेनली पता चलता है, ठीक है। साइज़ हमेशा दोस्तों ढाई से तीन इंच, तीन इंच से चार इंच तक होगा तो भी चलेगा, मगर मेनली दोस्तों ढाई से तीन इंच होगा तो समझ जाना कि वो मेल जो है वो आठ महीना या आठ महीना या फिर छः महीने का है। उससे छोटा या बड़ा मत लो। चार इंच तक मछली जो है वो बढ़ता है बेटा पीस। कुछ कुछ मछली उससे भी हो ज़्यादा होता है, मगर वो जाइंट में आता है, बाकी वो बात अलग है। मगर मैं बोलूँगा दोस्तों सौ बात की एक बात की आप तीन इंच के नीचे का एक बेटा फिश लो, ठीक है। ढाई इंच से तीन इंच आपका साइज़ देख के मछली लो, ठीक है। ढाई से तीन इंच का एक मेल लो और दो इंच का एक फीमेल ले लो, ठीक है। दो इंच का फीमेल, ज़्यादा बड़ा फीमेल होगा तो वो भी दिक्कत करेगा, ठीक है। मेरे पास आप लोगों ने बहुत बड़ा बड़ा फीमेल देखा होगा, मगर मैं कभी भी रिकमेंड नहीं करूँगा कि बड़ा फीमेल से ब्रीडिंग करवाओ। हाँ, ये बहुत ज़्यादा मुनाफा होता है, ठीक है। मेरा एक एक फीमेल समझो सात सौ सात सौ तक अंडा दे देता है। और मैं क्यों बोल रहा हूँ आप लोगों को छोटा मछली खरीदने के लिए, क्योंकि बड़ा फीमेल है तो बड़ा झमेला भी है। वो कभी कभार होता है कि अंडा नहीं देता है या फिर मेल को ही अटैक कर देता है। तो मैं कभी भी रिकमेंड नहीं करूँगा, हमेशा फीमेल का साइज़ मेल से थोड़ा छोटा लो, ठीक है। तो तो ही वो मेल वो फीमेल के ऊपर अटैक कम करेगा और फीमेल मेल के ऊपर अटैक कम करेगा। तो ये तो गया दोस्तों मेल और फीमेल सिलेक्शन की बात। और मेल खरीदते टाइम एक और चीज़ का ध्यान रखना, मेल का साइज़ तो ढाई से तीन इंच का लेना और वही मेल को लेना जो मेल ज़्यादा एक्टिव है, ठीक है। चारों तरफ घूम रहा है, एक जगह पे बैठा नहीं है, और जब भी वो रुक रहा है उसका सारा फिन जो है वो फूल रहा है, चारों तरफ अच्छे से खुल रहा है, ठीक है। वो कभी भी अपना जो फिन है वो सिकुड़ा नहीं है, एक जगह पे मतलब पूरा फिन जो है वो रखा हुआ नहीं है, ठीक है। हमेशा जब भी वो रुक रहा है पूरा फिन जो है वो अच्छे से खुल रहा है। अगर वो किसी और दूसरे मेल को देख भी नहीं रहा है या फिर वो एग्रेसिव भी नहीं है, फिर भी उसका जो फिन है वो खुला हुआ रहेगा। तो इस तरह से दोस्तों आपको पता चल जाएगा कि वो फीमेल ब्रीडिंग के लिए परफेक्ट है और ब्रीडिंग के लिए रेडी भी है। और उस मेल का ऊपर का सरफेस देखना, मतलब उस मेल का जो पानी है उसके ऊपर के सरफेस में देखना, अगर ऐसा मेल होगा तो कॉन्फर्म मैं बता दे रहा हूँ उसके ऊपर बबल नेस्ट वो बनाया होगा, ठीक है। तो बबल नेस्ट बना रहा है और वो मेल, वो जो मेल है वो एक्टिव है, चारों तरफ घूम रहा है, ऐसे एक मेल देख के लो, ठीक है। तो ये तो गया दोस्तों मेल की बात। अब दोस्तों आते हैं फीमेल की बात। फीमेल आपको कैसा लेना है तो आपकी मर्ज़ी है दोस्तों, कौन से कलर का लेना है, कौन से स्पीसीज़ का लेना है, आपके ऊपर है। और बहुत सारे लोग मेरे को ये कमेंट करते हैं कि भाई क्राउन टेल के साथ मून टेल का पेयर कर सकते हैं क्या, या फिर प्लाकेट के साथ <clears throat> रोज टेल का ब्रीडिंग कर सकते हैं क्या। तो ऐसा कुछ भी नहीं है भाई, आप किसी भी मेल के साथ किसी भी तरीके का फीमेल को बैठा सकते हो। सिर्फ एक शर्त है कि मेल और फीमेल ब्रीडिंग के लिए रेडी होना चाहिए। अब रेडी कैसे होना चाहिए वो भी मैं आगे वीडियो में बताऊंगा, देखते रहो। बाकी फीमेल को आपके कैसे पहचाना है, ठीक है, तो हमेशा आप एक लोड फीमेल को पहचानो, ठीक है। दो इंच का एक फीमेल को बाई करो। और फीमेल का क्या है दोस्तों, हमेशा पीछे तरफ पेट के नीचे जहाँ से मतलब वो पॉटी करते हैं वहाँ पे साइड में, वहाँ के थोड़ा आगे एक वाइट स्पॉट दिखेगा, ठीक है। अगर वो स्पॉट दिख गया इसका मतलब है कि वो फीमेल के पेट में अंडा है और वो कुछ ही दिनों में अंडा देने वाला है। अगर वो फीमेल हेड साइड स्विम कर रहा है, यानी कि जब भी वो आगे जा रहा है उसका सर सामने की तरफ थोड़ा झुका हुआ है, तो आप समझ जाना कि वो फीमेल अंडों से पूरा लोड है और उसे ले जाके आप दो दिन, दो तीन दिन के अंदर ही ब्रीडिंग कर सकते हो, ठीक है। तो आप उस फीमेल को ख़रीद लो। और मछली ख़रीदने जाने से पहले दोस्तों आप पानी रेडी करके जाना, चार पाँच दिन पहले से पानी जिसमें मछली रखने वाली हो वो टैंक सेटअप करके रख के जाना, उसके बाद मछली खरीदो, ठीक है। कोई कोई बंदा है जो आज ही मछली खरीदने गया उसके बाद आके पानी निकाल, पानी मतलब डालता है टैंक में, तो ऐसा मत करो, हमेशा मछली को पुराना पानी में रखो, ठीक है। ती-, तीन से पाँच दिन पुराना पानी होगा तो ही चल जाएगा। और आलमंड लीफ वगैरह है तो डाल दो, नहीं है तो मत डालो, ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो ये तो क्या दोस्तों मेल फीमेल आप कैसे पहचानोगे, कैसे ख़रीदोगे, बाकी सब कुछ मैंने बता दिया। अब दोस्तों आपको ब्रीडिंग करने के से पहले एक चीज़ आपको ध्यान रखना है, हमेशा मेल और फीमेल को अच्छे से लाइव फूड फीड करो, ठीक है। लाइव फूड अगर आपके पास नहीं है तो लाइव फूड क्या क्या है मैं पहले वो बता देता हूँ, और लाइव फूड अगर नहीं है तो क्या फीड करना है वो भी बता देता हूँ, ठीक है। लाइव फूड जैसे कि डाफनिया हो गया, मोइना हो गया, या फिर ट्यूबफेक्स वार्म, ब्लड वार्म, कुछ भी है अब वो सब कुछ खिलाओ, ठीक है। कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ता है, मछली के शरीर में प्रोटीन पहुंचना चाहिए। बाकी अगर आपके पास लाइव फूड नहीं है तो श्रिम्प को छोटा छोटा टुकड़ा काट के खिलाओ। जो ड्राई ट्यूबफेक्स वार्म है मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वो वाला ख़रीद के खिला सकते हो, या फिर फ्रोज़न ब्लड वार्म खरीद सकते हो, ब्लड वार्म का जो फ्लेक आता है वो खिला सकते हो। बहुत सारा चीज़ें हैं इसमें से दोस्तों मैं पर्सनली प्रेफर करूँगा श्रिम्प को खिलाना, ठीक है। श्रिम्प काट काट के खिलाओगे तो आपको खर्चा भी कम आएगा और मछली खाएगा भी बहुत चाव से, तो ये सब आप खिलाओ। अब ब्रीडिंग से पहले मिनिमम इसे पाँच दिनों, पाँच से सात दिनों तक खिलाना ऐसा पड़ेगा, ठीक है। क्योंकि अगर आप शॉप से मछली खरीदता हो, जैसे कि मैंने पहले बोला दुकानदार मछली को अच्छे से रखता नहीं है, तो अगर शॉप से खरीदोगे तो ऐसे अगर पाँच से सात दिनों से खिलाओगे मछली के शरीर में क्या है दोस्तों अलग से एक जान आ जाएगा, उसके शरीर में एनर्जी ज़्यादा आ जाएगा, मेल और फीमेल के शरीर में एनर्जी आ जाएगा, फीमेल के पेट में और अंडा आ जाएगा। अगर आप सौ अंडा निकालने वाले थे फीमेल तो आपको डेढ़ सौ दो सौ अंडा निकलेगा। और मेल अगर अंडों को खाने वाला होता है, मतलब अगर वो मेल वीक होगा तो वो अंडों को खाएगा। तो अगर आप उसे पाँच से सात दिन पहले से अगर खाना अच्छे से खिलाओगे तो वो मेल अच्छे धीरे धीरे स्ट्रॉन्ग हो जाएगा, तो वो अंडों को खाएगा नहीं। तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ लाइव फूड और या फिर प्रोटीन वाला फूड, कोई भी प्रोटीन वाला फूड उसे अच्छे से खिलाओ, ठीक है। खिलाने के बाद ब्रीडिंग पे बैठाओ। अब ब्रीडिंग बैठाने से पहले दोस्तों उसे इंट्रोड्यूस करो, ठीक है। मेरे हर वीडियो में आपने देखा होगा कि मैं डायरेक्ट मेल फीमेल को छोड़ देता हूँ। आपको ऐसा नहीं करना है, आपको सबसे पहले मेल को एक दिन पहले छोड़ देना है। एक दिन पहले छोड़ने के बाद मेल देखना ऑटोमेटिक बबल नेस्ट बनाएगा। अगर बबल नेस्ट बना नहीं रहा है तो फीमेल को एक कांच के जार में डाल के मेल के साथ एक दिन तक रख दो। नेक्स्ट डे वो कॉन्फर्म बबल नेस्ट बना देगा। और टैंक का साइज़ दोस्तों हमेशा थोड़ा बड़ा रखो, ठीक है। आप छोटे टैंक में ब्रीडिंग करोगे वो टैंक में फ्राई बड़ा नहीं होगा, और बड़ा खाने के लिए आप फ्राई को बड़ा जगह में डालोगे तो उससे क्या है फ्राई जो है वो मर जाएगा, क्योंकि वो एक पानी से दूसरे पानी में जाएगा। और बेटा फिश का जो फ्राई होता है <clears throat> जितना भी मछली होता है, ठीक है, वो सभी मछली में बेटा फिश का फ्राई सबसे छोटा होता है। तो अगर दूसरे पानी में वो डालोगे तो पानी के फोर्स के वजह से, टर्बुलेंस के वजह से वो फ्राई मर जाएगा। तो मैं हमेशा बोलूँगा एक बड़ा सा ब्रीडिंग टैंक यूज़ करो। और बड़ा सा ब्रीडिंग टैंक से मेरा ये मतलब नहीं है कि बहुत गहरा पानी दे दिया, तीन इंच तक पानी दो, ठीक है, तीन इंच से ज़्यादा मत दो, तीन इंच तक पानी दो, क्योंकि बेटा फिश जो है वो शैलो वाटर यानी कि कम पानी जहाँ पे होता है वहाँ का मछली है। तो तीन इंच तक पानी दो, तीन इंच के पानी में बेटा फिश का ब्रीडिंग अच्छे से होता है। और पानी को तीन से पाँच दिन पुराना कर लो, बाकी कुछ भी नहीं चाहिए, ठीक है। आलमंड लीव है तो डालो, वरना मत डालो, कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता है। मगर टैंक को एक ऐसे जगह में रखना जहाँ पे मतलब कोई आता जाता नहीं है, ठीक है। घर के एक कोने में रखो या फिर छत के एक कोने पे रखो जहाँ पे लोग आता जाता नहीं है, क्योंकि मछली अगर डरेगा दोस्तों तो मेल अंडा खा जाएगा, ठीक है। तो आपके मतलब जब मेल अंडों की रखवाली करेगा तो आपको भी मेल के सामने बहुत काम जाना है, ठीक है। उस टाइम पे दोस्तों आपको खाना भी देना है। ये भी बहुत सारे लोग कमेंट किया था कि भाई मेल को खाना देना है क्या, अंडा जब वो फर्टाइल करता है, जब वो अंडों को हैच करवाता है। जी हाँ दोस्तों, उस टाइम पे आपको खाना देना पड़ेगा, क्योंकि जब मेल अंडों की रखवाली करेगा तब उसे बहुत सारा काम होता है, बहुत ज़्यादा उसे मतलब अंडों के नीचे से वाटर का एक फ़्लो मेंटेन करके रखना पड़ता है, तो अब उसे खाना देना ही पड़ेगा। अब 95% मेल क्या है इस टाइम पे खाना खाता नहीं है। मैंने देखा है दोस्तों 95% मेल तीन से चार दिनों तक अंडा मतलब अंडा भी नहीं खाएगा और कुछ खाना भी नहीं खाएगा, ठीक है। मेल अगर अच्छा होगा तो अंडा तो खाएगा ही नहीं और कुछ खाना भी नहीं खाएगा, वो बबल नेस्ट के नीचे से बिल्कुल भी हटेगा नहीं। यही एक अच्छा मेल होने का साइन है, ठीक है। तो आप उसे ज़्यादा डिस्टर्ब मत करो, खाना डाल दो, अगर वो खा रहा है तो खा रहा है, खाएगा, नहीं खा रहा है तो उसे एक छोटा सा स्टिक से निकाल दो, या फिर ना निकालोगे तो भी चलेगा, ठीक है। आप निकालने जाने के चक्कर में मेल को डिस्टर्ब भी कर सकते हो। तो यही था दोस्तों आज के वीडियो में, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।